Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। Reliance Industries के ऊपर प्रीवियस वीडियो में मैं आप लोगों को दिया था दोस्तों फ्यूचर बाय। क्या दिया था? फ्यूचर बाय, जिसका हमारा जो लॉट साइज था दोस्तों जो 250 था और हम लोगों का टारगेट लेवल था हमारा ब्रेकडाउन, हमारा इसके अंदर एंट्री लेवल था दोस्तों 2240 और हम लोग अपने ब्रेकआउट के हिसाब से 2380 और 370 का स्टॉप लॉस लेके चल रहे थे। क्या लेके चल रहे थे? Stop loss. हमारा एंट्री प्रीवियस टाइम हुआ था दोस्तों 2440 पे। कहाँ पे हुआ था? 2440। पाँच या छह दिन पहले ही मैंने वीडियो रिकॉर्ड करके अपलोड किया है Reliance Industries पे। आप जाके गूगल में सॉरी वो यूट्यूब में सर्च करके मेरे चैनल पे देख सकते हो। जैसे मैंने आप लोगों को दिया था ट्रेड पोजीशन, उसके बेसिस पे ही हम लोगों को हुआ Reliance Industries के अंदर प्रॉफिट बुकिंग। अभी प्रॉफिट बुक होने के बाद हमारे जो टारगेट थे दोस्तों 2510, 2540, 570, 580 के टारगेट तो मैं दिया भी नहीं और मैं झूठ बोलूंगा भी नहीं। तो अभी हमारा Reliance Industries के अंदर जो टारगेट अचीव हो चुका, जिधर ट्रेंड रिवर्सल हुआ है पर ये प्रॉपरली रिवर्सल नहीं है। यहाँ पे जो इसने रैली दिया, इस रैली का करेक्शन है, बस रैली का करेक्शन है। अगर हम लोग नेक्स्ट टारगेट के बेसिस पे देखेंगे तो एक लेवल यहाँ पे बन रहा है एंड दूसरा लेवल यहाँ पे बन रहा है और स्टॉक के अंदर क्या है दोस्तों, रेस्टिंग पीरियड। Reliance Industries में क्या है, रेस्टिंग पीरियड 2660 से लेके 2620 के इन बिटवीन रेस्टिंग पीरियड है। अगर मैं यहाँ पे आरएसआई लगाऊं तो स्टॉक तो ओवरबॉट हुआ नहीं, बिना ओवरबॉट हुए सेलिंग हो रहा है। क्या हो रहा है? बिना ओवरबॉट हुए हो रहा है सेलिंग। इसका मतलब है कि स्टॉक यहाँ पे इम्प्रॉपर सेलिंग हो रहा है। क्या हो रहा है? Improper selling. क्यों इम्प्रॉपर सेलिंग है? आरएसआई अब आप बोलोगे सोहेल भाई आरएसआई इस तरीके का सेलिंग बता रहा है तो इम्प्रॉपर क्यों है? इम्प्रॉपर इसीलिए है क्योंकि माइनस लेवल पे ये जो स्टॉक को डिप्रिसिएट करके स्टॉक के वैल्यू को डिक्रीज करके जो ट्रेड कर रहा है, यहाँ पे ये जो सेलिंग ले रहा है स्टॉक का वैल्यू डिके यानी डिले क्या बोलते हैं उसे, मेल्ट करने के लिए, प्राइस मेल्ट करने के लिए, कांस्टेंट प्राइस नहीं रखने के लिए, जो ये ऑलरेडी वैल्यू देके बायर को कैच किया है, यहाँ तक स्टॉक नहीं जाने के लिए स्टॉक यहाँ पे ट्रेड हो रहा है दोस्तों, जिस वजह से प्रेशर ऑन सेलिंग हम लोगों को देखने को मिल रहा है। अभी यहाँ पे जो प्रेशर ऑन सेलिंग मिलेगा Reliance Industries में, ये कब तक कंटिन्यू होगा? अगर मैं वन आवर का कैंडल चार्ट लगा के देखूं तो ये अगर इम्प्रॉपर भी सेलिंग देगा तो हम लोगों को कंटिन्यू होगा दोस्तों 2400 के लेवल। कहाँ तक होगा? 2400 के लेवल तक हम लोगों को यहाँ पे सेलिंग चलेगा। तो मैं यहाँ पे आप लोगों को फ्यूचर सेल पोजीशन दे रहा हूँ Reliance Industries में, और जो भी शॉर्ट टर्म प्रोफेशनल के लिए बैठे थे टारगेट अचीव हो चुके, एग्जिट हो जाओ। फ्यूचर में भी ट्रेड दिया था वो भी एग्जिट हो जाओ, बिकॉज टारगेट अभी भी हमारे 2540, अभी 2555 लेवल चल रहा है 2540 के, तो टारगेट अचीव हो चुके, एग्जिट हो जाओ। यहाँ पे 2550 लेवल पे फ्यूचर सेल पकड़ो, 2520 का पहला टारगेट होगा, 2500 का सेकंड टारगेट होगा, 2470 का आखिरी टारगेट होगा फ्यूचर सेल में। अगर स्टॉक यहां से रिवर्स मार गया, रिवर्स मार गया तो 2620 का हमारा एसएल होगा। इस बार हम लोग थोड़ा एसएल बढ़ा लेंगे बिकॉज अभी के लिए तो सप्लाई है, सप्लाई इस तरीके की रिवर्सल सप्लाई है, इस तरीके की रिवर्सल सप्लाई है जिधर इमीडिएट करेक्शन आया है। दोस्तों प्रेशर ऑन सेलिंग हम लोगों को देखने को मिले Reliance Industries में, तो मैं कंप्लीटली सजेस्ट करूंगा फ्यूचर सेल पे काम करिए Reliance Industries के। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, एंड अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना। अगर आपने अभी तक telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करना, ज्वाइन करना। Thank you.
ये मेरा telegram channel है दोस्तों और ये मेरा इंस्टाग्राम पेज है। अगर आप अभी तक telegram channel को ज्वाइन नहीं किए हो, for regular updates and stock market intraday tips के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेरा telegram channel. अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप मेल नहीं कर पा रहे हो तो ईजीएस्ट वे है दोस्तों, आप इंस्टाग्राम पे मुझे डीएम कर सकते हो। आपके हेल्प के लिए ही मैं इंस्टाग्राम का पेज ओपन किया हूँ। अगर आप, मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर आपने अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है, इंस्टाग्राम पेज को फॉलो नहीं किया है, तो दोस्तों जल्दी ही कर लीजिए। Thank you.